दोस्तों सीरिस बोड की सहायता से किसी भी बाइंडिंग को कैसे टेस्ट किया जाता है चाहे वो हमारी कूलर मोटर हो या हमारा सीलिंग फैन हो या कोई सी भी मोटर हो तो उसकी बाइंडिंग को आप आसानी से घर पर सीरिस बोड की सहायता से टेस्ट कर सकते हैं यह बिलकुल ही simple होता है, बहुत ही आसान होता है, आप बिलकुल easily आप घर पर ही test कर सकते हैं, तो इसको कैसे test करना होता है, बो हम आपको इस वीडियो में practically करके बताने वाले हैं, तो देखिए, यह हमारे तीनों binding के बायर हैं, जिसमें एक starting, एक running, और यह हमारा common wire होगा, और यह हमारा series board है, और series board से आप इसको test कर सकते हैं, तो देखिए, यह हमारे series board के two leads हैं, इसको लेना होगा, और हमारे जो series lamp है, उसको आप on कर लेंगे इस सुच से, और आप एक बार यह जो wire है हमारे, इसको आप उसमें touch करेंगे, तो हमारे series lamp है, वो glow होती है, और इस से आप इसको test कर सकते हैं, तो देखिए, यहाँ पर आप जो हमारी binding है, उसके एक एक बार में आपको इसको lead को लगाना होगा, तो देखिए, यह जो binding है, यह हमारी सही binding दिखा रही है, यह बलब जलेगा, तो यह binding हमारी सही है, और यहाँ पर देखिए, दूसरी बार में हम जब लगा रहे हैं, तो बाइंडिंग जो बाइर है वो लगाने के बाद ये लेंप है वो चालू नहीं हो रही है इसका मतलब बाइंडिंग है वो ओपन है अगर बाइंडिंग सही है तो हमारा ये जो बल्ब है वो गिलो होना चाहिए अगर बल्ब गिलो नहीं हो रहा है इसका मतलब ये तो आप इसको simply अपने घर पर इस प्रकार से test कर सकते हैं दोस्तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगर कोई एक mortar की binding है वो open हो गई है खराब दिखा रही है तब आप उसको घर पर कैसे repair कर सकते हैं कैसे maintenance कर सकते हैं वो हम आपको किसी और वीडियो में बता देंगे या next वीडियो में हम आपको बताएंगे तो दोस्तो वीडियो पसंद आए तो like share जरू करें और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को subscribe जरू कर लें क्योंकि हम इस प्रकार के helpful content इस चैनल पर लाते रहते हैं जो आपको बहुत ही काम आ सकते हैं तो चलिए दोस्तो आज के लिए इतना ही और मिलते हैं आपसे इसी प्रकार की किसी और वीडियो में